दोस्तों, जब बच्चे पैदा होते हैं तो माँ बाप के बहुत सारे गुण बच्चों में चले जाते हैं और इसी तरह से गुण के साथ साथ बहुत सारी आनुवंशिक बीमारियाँ भी बच्चों में चली जाती हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी अगली पीढ़ी में पहुँचती रहती हैं और इस तरह से वंशानुगत वाले रोग बच्चों में उत्पन्न हो जाते हैं। तो इसी तरह की एक बीमारी है सिकल सेल एनीमिया, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुँच जाती है और माँ बाप से यह बीमारी बच्चों में चली जाती है। तो चलिए जानते हैं इस बीमारी के बारे में कि आखिर ये सिकल सेल एनीमिया क्या होती है। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने जाना कि सिकल सेल एनीमिया एक आनुवंशिक वाला रोग है, यानी पीढ़ी दर पीढ़ी अगली पीढ़ी में पहुंचती रहती है। इस बीमारी में हमारा जो नॉर्मल रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी होती हैं वो गोलाकार यानी राउंड शेप की होती हैं, लेकिन जब किसी व्यक्ति को सिकल सेल एनीमिया हो जाता है तो उसकी आरबीसी का आकार चेंज होकर के सिकल के आकार का हो जाता है। सिकल का अर्थ होता है हंसिया के आकार का, अर्थात इसमें हमारी आरबीसी नॉर्मल राउंड शेप के अलावा सिकल सेल की हो जाती हैं और उनका जो प्रॉपर फंक्शन होता है वो अपने उस फंक्शन को परफॉर्म नहीं कर पाती हैं, जिस वजह से उसके शरीर में खून की कमी हो जाती है और इसी बीमारी को सिकल सेल एनीमिया कहा जाता है। चलिए जानते हैं कि एक्चुअल में इस बीमारी में होता क्या है। दोस्तों, अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति का आरबीसी होता है तो उसके एमिनो एसिड्स का सीक्वेंस यानी डीएनए के एमिनो एसिड्स का सीक्वेंस यह होता है कि उसके पहले नंबर पे वैलिन, दूसरे नंबर पे हिस्टिडीन, तीसरे नंबर पे ल्यूसिन, चौथे नंबर पे थ्रियोनिन, पाँचवें नंबर पे प्रोलिन, सिक्स्थ नंबर पे ग्लूटामिक एसिड और सेवेंथ नंबर पे भी ग्लूटामिक एसिड होता है। और इस तरह से यह व्यक्ति एक नॉर्मल आरबीसी को धारण करता है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति में सिकल सेल एनीमिया हो जाता है तो उसके आरबीसी के डीएनए सीक्वेंस यानी एमिनो एसिड्स के सीक्वेंस चेंज हो जाते हैं, जिसमें पहले नंबर पे वैलिन, दूसरे पे हिस्टिडीन, तीसरे पे ल्यूसिन, चौथे पे थ्रियोनिन, पांचवें पे प्रोलिन, सिक्स्थ पे वैलिन और सेवेंथ नंबर पे ग्लूटामिक एसिड हो जाता है। अर्थात छठवें नंबर में जो बीटा श्रृंखला का एमिनो एसिड्स होता है उसमें ग्लूटामिक एसिड की जगह पे एक आरबीसी का डीएनए सीक्वेंस चेंज होकर के वैलिन नाम का एमिनो एसिड आ जाता है, जिसके कारण उसकी आरबीसी नॉर्मल आरबीसी नहीं रह जाती और वो सिकल सेल में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो इस तरह से इस रोग को सिकल सेल एनीमिया कहा जाता है और यह बीमारी वंशानुगत होती रहती है, यानी माँ बाप से बच्चों में ट्रांसफ़र होती रहती है।
चलिए अब जानते हैं कि आखिर सिकल सेल एनीमिया में क्या प्रॉब्लम होती है। दोस्तों, नॉर्मल आदमी में जब आरबीसी सही होती हैं तो आरबीसी का काम होता है कि वो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स को लंग्स से यानी फेफड़ों से लेता है और उस ऑक्सीजन को हमारे ब्लड के थ्रू पूरी कोशिकाओं में यानी हर अंगों तक पहुंचाने का काम करता है। तो इस तरह से आरबीसी में जो हीमोग्लोबिन होती है वो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड हो जाती है और उसको ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में हमारे हर कोशिकाओं में पहुंचाने का काम करती है। और जैसे ही हर कोशिकाओं में ऑक्सी हीमोग्लोबिन पहुंचता है तो वहाँ पे ऑक्सीजन टूटकर अलग हो जाता है और हीमोग्लोबिन अलग हो जाता है और इस तरह से ऑक्सीजन हमारे टिश्यू सेल्स में रिलीज हो जाती हैं। तो इस तरह से हमारे टिश्यू यानी हमारी हर ऊतकों और कोशिकाओं में आरबीसी के अंदर ही जो हीमोग्लोबिन मौजूद होता है वो ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। और ठीक इसी तरह से ये आरबीसी हमारे टिश्यू या सेल से CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड्स को भी हमारे लंग्स तक लेके आने का काम करता है। अतः आरबीसी का मुख्य काम यह होता है कि वो हमारे शरीर में ऑक्सीजन को और CO2 को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। और इस तरह से ये आरबीसी या आरबीसी में पाया जाने वाला हीमोग्लोबिन हमारे शरीर में ऑक्सीजन और CO2 को ले जाने और लाने का काम करता है और इस तरह से हमारे शरीर का एक आवश्यक और इम्पॉर्टेंट पार्ट ये प्ले करता है। अर्थात यदि आरबीसी या आरबीसी में पाया जाने वाला हीमोग्लोबिन न हो तो इस तरह से हमारे शरीर में ऑक्सीजन या CO2 का ट्रांसपोर्ट एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं हो जाएगा, नहीं हो पाएगा और इस तरह से हमारे शरीर में बहुत सारे रोग या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगी। तो चलिए जानते हैं कि आखिर इस आरबीसी के सही से फंक्शन को परफॉर्म न करने की वजह से हमारे शरीर में क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। यानी हमारे शरीर में यदि ऑक्सीजन समय पे न पहुंचे या हमारी आरबीसी सिकल सेल में कन्वर्ट हो जाए तो उससे हमारे शरीर में क्या-क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती हैं। दोस्तों, नॉर्मल आरबीसी का जीवन चक्र लगभग 120 से 127 दिन का होता है, लेकिन सिकल सेल एनीमिया का जीवन चक्र 10 से 12 दिन का होता है, अर्थात 10 से 12 दिन के बाद ये आरबीसी मर जाती हैं। दोस्तों, नॉर्मल आरबीसी गोलाकार होने के कारण हमारे ब्लड वेसल्स में से आसानी से फ्लो करके चली जाती हैं, लेकिन जब सिकल सेल एनीमिया हो जाता है तो हमारे आरबीसी सिकल सेल की हो जाती हैं और ये हमारी पतली ब्लड वेसल्स में फंस जाती हैं, जिससे सिकल सेल ब्लॉकिंग हो जाता है और इस तरह से हमारे ब्लड फ्लो होने में बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं, जिसके कारण से हमारे शरीर में बहुत सारे रोग या बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। जैसे जब हमारे आरबीसी यानी सिकल सेल एनीमिया में आरबीसी हमारे ब्लॉकेज करने लगती हैं तो हमारे चेस्ट में, हमारे जॉइंट्स में, हमारे एब्डोमेन में या हमारे बोन्स में दर्द होने लगता है और इस वजह से हमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सामना करना पड़ता है। और यह दर्द हमें इसलिए होता है क्योंकि ये आरबीसी यानी सिकल सेल वाली आरबीसी हमारे ब्लड वेसल्स के ब्लॉकेज वाले पार्ट्स में फंसी हुई हैं और इस वजह से हमारे जॉइंट्स में, बोन में, एब्डोमेन में या चेस्ट में ये दर्द क्रिएट करती हैं। इसके अलावा ऑक्सीजन की कमी होने पर ये हमारे शरीर पर भी बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव डालती हैं और हमारे शरीर में आलस्य उत्पन्न होता है। इसके अलावा हमारी आँखों की रेटिना में जब ऑक्सीजन की सप्लाई कम होने लगती है तो इससे हमारे शरीर में लो विजन होने लगता है और इसके अलावा हमारे ग्रोथ या प्यूबर्टी एज को भी ये डिले करती हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये सिकल सेल एनीमिया एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे ट्रांसफ़र होती है, यानी inheritance of sickle cell anaemia के बारे में अब हम जानने की कोशिश करते हैं, जिसे हिंदी में सिकल सेल एनीमिया की वंशागति कहा जाता है। और इस टॉपिक में हम इस बात पे चर्चा करेंगे कि आखिर ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी यानी माँ बाप से उसकी संतानों में कैसे पहुँच जाता है। दोस्तों, सिकल सेल एनीमिया या नॉर्मल आरबीसी के लिए दो प्रकार के जीन्स यानी दो प्रकार के एलील्स होते हैं। यदि कोई नॉर्मल हीमोग्लोबिन वाला व्यक्ति होता है तो उसका जीनोटाइप एच बी ए और एच बी ए होता है, लेकिन यदि कोई सिकल सेल का कैरियर होता है तो उसका हीमोग्लोबिन एच बी ए और एच बी एस प्रकार का होता है। लेकिन किसी सिकल सेल एनीमिया वाले रोगी का जीनोटाइप एच बी एस और एच बी एस प्रकार का होता है, अर्थात तीन प्रकार के एलील्स सिकल सेल एनीमिया के वंशागति में यूज़ किए जाते हैं। नॉर्मल व्यक्ति के लिए H B A, H B A, एक वाहक व्यक्ति के लिए H B A, H B S और एक सिकल सेल एनीमिया वाले व्यक्ति को H B S, H B S genotype से प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों, इस सिकल सेल एनीमिया की वंशागति भी मेंडल के वंशागति के नियमों के आधार पर होती है। चलिए इसका एक उदाहरण समझने की कोशिश करते हैं। जैसे प्रश्न है, यदि एक वाहक पुरुष का विवाह एक वाहक स्त्री से होता है तो उनकी संतानों में सिकल सेल एनीमिया कैसे वंशागति होगी? दोस्तों, इसको जानने के लिए हमको मेंडल के वंशागति नियमों को फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि सिकल सेल एनीमिया की वंशागति भी ठीक उसी प्रकार होती है जैसे मेंडल के वंशाने वंशागति के नियम एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र होते हैं। जैसे यहाँ पर इस सिकल सेल एनीमिया वाले व्यक्ति को हम इस चित्र के द्वारा दिखाए दिखाए रहे हैं। जैसे सिकल सेल ट्रेट यानी यदि एक वाहक पुरुष होता है तो उसका जीनोटाइप H B A, H B S है और एक सिकल सेल ट्रेट यानी एक वाहक स्त्री है तो उसका भी जीनोटाइप H B A H B S प्रकार का है। जब उसकी संतानों में से संतानों में उसके पिता का एक जीन यानी एच बी ए और उसकी माँ का एक जीन एच बी ए जाता है तो वो बच्चा एक नॉर्मल बच्चा पैदा होगा। लेकिन यदि उसके पिता का एक जीन एच बी ए और उसकी माँ का एक जीन एच बी एस जाता है तो वो बच्चा सिकल सेल ट्रैट वाला होगा, यानी वाहक होगा। इसी प्रकार से यदि उसकी माँ का एक जीन एच बी ए और उसके पिता का एक जीन एच बी एस जाता है तो भी बच्चा सिकल सेल ट्रैट वाला होगा। और ठीक इसी प्रकार से यदि उसके पिता का एक जीन एच बी एस और उसकी माँ का एक जीन एच बी एस जाता है तो ये बच्चा पूरी तरह से सिकल सेल एनीमिया से पीड़ित होगा, यानी यह बच्चा सिकल सेल एनीमिया का रोगी होगा। तो इस तरह से हम लोगों ने इस चित्र में यह जाना कि यदि एक वाहक पुरुष का विवाह एक वाहक स्त्री से होता है तो उसमें एक बच्चा तो नॉर्मल बच्चा पैदा हो सकता है, लेकिन दो बच्चे वाहक बच्चे पैदा होंगे और एक बच्चा सिकल सेल एनीमिया से रोगी वाला ग्रस्त होगा। चलिए इसी प्रकार एक दूसरा प्रश्न को देखते हैं। यदि एक सामान्य पुरुष का विवाह एक वाहक स्त्री से होता है तो उसकी संतानें कैसी होंगी और उसमें ये सिकल सेल एनीमिया का रोग किस प्रकार से ट्रांसफ़र होगा, इसकी चर्चा अब आगे हम लोग करते हैं। दोस्तों, इसके लिए भी मेंडल के वंशानु वंशानुगत के नियम अप्लाई होंगे। दोस्तों, इस चित्र में एक सामान्य पुरुष के जीनोटाइप को ए ए द्वारा प्रदर्शित किया गया है और एक वाहक स्त्री के जीनोटाइप को ए एस से प्रदर्शित किया गया है। जब एक सामान्य पुरुष का एक जीन ए और उसकी माँ का एक जीन ए जाता है तो उसके बच्चों में एक नॉर्मल जीन यानी बिना किसी सिकल सेल एनीमिया का बच्चा पैदा होगा। लेकिन जब एक जीन ए और माँ के एक जीन एस जाता है तो ये बच्चा ए एस होगा और ये वाहक का काम करेगा। इसी प्रकार से यदि पिता का एक जीन ए और माँ का एक जीन ए जाता है तो भी ये बच्चा यूजुअल यानी नॉर्मल बच्चा होगा। और यदि उसके पिता का एक जीन ए और उसकी माँ का एक जीन एस जाता है तो ये बच्चा ट्रैट यानी एक वाहक का काम करेगा। तो इस तरह से देखा जाए तो यदि एक सामान्य पुरुष का विवाह एक वाहक स्त्री से होता है तो उसके 50 परसेंट बच्चे यूजुअल यानी सामान्य होंगे और उसके 50 परसेंट बच्चों में वाहक का गुण चला जाएगा और ये बच्चे अगली पीढ़ी में सिकल सेल एनीमिया के रोग को पहुंचाने का काम करेंगे यानी वाहक का काम करेंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोगों ने यह जाना कि सिकल सेल एनीमिया किस प्रकार वंशानुगत होती है और ये अगली पीढ़ी में किस प्रकार ट्रांसफ़र होती है। उम्मीद है आज का यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा इसे हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।